आपने जो ट्रेट लगाया हुआ है उसमें आपको कितना चार्जिस लगे हैं उन चार्जिस की जानकरी आप कैसे ले सकते हैं इसकी पूरी जानकरी आपको आज के वीडियो में मिलने वाली है तो दोस्तों हम यहां पर आ चुके हैं एंजल स्पार के अप्लिकेशन पर आने के को मिलता है इस पे हम्लीठ कर यहां में प्लिक कर लाए चार्ज लगा हुआ होगा हैं यहां में डोली मिल जांकरी मिल जाती है इस इसे पर अठाइब कर आạnh जाती है धलंति यहें इसके आनो ब्रतियों बहुती है उतकी किसी भी तरह की buying and selling की advice नहीं होती है तो stock buy करने से पहले आप अपना energy से जरूर कर उसके बाद किसी भी stock में position ले सकते हैं तो जैसे कि हम यहाँ पर total charges की बात कर रहे हैं तो हम इस month की बात करते हैं तो इस month में यहाँ पर five trades लगे हुए हैं और यहाँ पर जो trading का जो charges लगा हुए है यह 131 रुपे का लगा है जो total charges लगे है यह 244 रुपे 37 परसे का लगा है और जो non-traded charges थे यह 83.37 के लगे हुए हैं और यहाँ हम देख सकते हैं कि seven days में जो trade हुआ है उसके बारे में जानकर रही मिल जाती है अगर हम 15 days में कोई trade लगाए है तो इसके बार क्लिक करेंगे तो हम आप सामने 15 days का trading का data निकल जाएंगा अगर हम यहाँ पर 30 days पर क्लिक करते तो एक मेने का data निकल जाएंगा custom में आप अपने अनुजार कोई भी date को randomly select करके आप अपने trading के charges यहां पर देख सकते हैं कि आपको पार trade पर कितना charges पर किया है आपने और कितने आपने trade लगा है जैसे कि यहां बात करते हैं तो यहां दस फर्वरी को जो trade लगा हुआ है यह एक trade लगा है यह गिक है वायर लिमिटेट का है जिसके अंदर इसके अंदर जो charges यहां लगे है यह 13.44 के total charges लगे है और यह बाय हुआ है डिलेवरी में बाय हुआ है यानि कि delivery में हमने इसके 93 shares बाय की है तो 93 shares के उपर सिर्फ 13.44 उपिस का यहां पर charges हमें लगा है तो इस प्रकार से हम एंजल इस पायकिशन में यही है हम यहां हर एक ट्रेट को देख सकते हैं कि पर्टिकुलर स्टॉक में हमने कितना चार्जेस पे किया है और हमों एक इतना मुनाफ़ा मिला है वो सारी जानकरी हम एंजल स्पार के अप्लिकेशन में देख सकते हैं तो एंजल स्पार के अप्लिकेशन का आप यूज कीजिए और सांदार अपोचनेटिस का बेनिफिट लीजिए उम्मीद करते हैं दोस्तों वी